आप सभी को राम राम और स्वागत है मैंने कहा इंडियन एफएम के इस वीडियो में। मैं हूं आपका साथी प्रणील। मैंने कहा इंडियन एफएम आप अवश्य सुनना, जहां पर हम बढ़ावा देते हैं भारतीय इतिहास, साहित्य, संगीत, संस्कृति, हिंदी, हिंदू, हिंदुत्व और सनातन। तो सबसे पहले आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। आप रेडियो स्टेशन को सुन रहे हैं, कई लोग सुन रहे हैं, रोज़ सुन रहे हैं और हमारे जो कंटेंट हम रख रख रहे हैं अपने फेसबुक पर, उसको भी आप लाइक शेयर कमेंट कर रहे हैं। तो इस वीडियो को भी आप लाइक शेयर कमेंट कर दीजिएगा ताकि जो हमारा संदेश है वो हमारे लोगों तक पहुंच सके। आज जबकि महाशिवरात्रि का रात भी चल रहा है, अच्छी तरह से हमने पूजन आज किया और आशा है कि आपने भी अच्छी तरह से अपने परिवार के साथ पूजन किया होगा। और अब हम दूसरे प्रहर प्रहर में पहुंच चुके हैं। मंदिरों में तो पूरा चारों प्रहर में पूजन होता है, लेकिन आमतौर तक आम पर लोग अपने घर पर सिर्फ जो पहला प्रहर है उसी में पूजन करते हैं। <clears throat> तो खैर, कई दिनों से कई दिनों से मैं प्रयास कर रहा था, कोशिश कर रहा था आपके सामने वीडियो में लाइव में आऊं, लेकिन मौका नहीं लग रहा था। दोस्तों साथियों, क्या करें, भोलेनाथ की जब कृपा रहेगी तब ही कुछ होगा। तब आज जबकि महाशिवरात्रि का रात भी चल रहा है, तो आज हमको मौका लगा, तो मैंने सोचा कि महाशिवरात्रि के बारे में आपसे कुछ चर्चा करता चलूं। तो आज आप जानते हैं आज की रात है, चतुर्दशी तिथि है, वो आज सुबह को ही लग चुका था, लेकिन और कल सुबह जाकर तिथि अंत होगा। लेकिन जो चार प्रहर का पूजन रहता है वो आज शाम आठ बजे से शुरू हुआ और अभी हम जो दूसरा प्रहर है उसमें हम प्रवेश कर चुके हैं। ऐसे मैंने कहा चतुर्दशी तिथि, कृष्ण पक्ष, माघ महीना, इसमें महाशिवरात्रि का जो पर्व है वह रहता है और ये अमावस्या की रात्रि है। इस रात्रि में जो चांद है, चंद्रमा है, वो घटेगा और कल की रात्रि में क्या होगा कि वो नया चांद की ओर कल रात ऐसा होगा। तो आज अमावस्या है, आज जो है महाशिवरात्रि, <clears throat> उसका पावन पुनीत पर्व जो है। तो महाशिवरात्रि के बारे में जानने से पहले हम क्यों ना चले अपने भोले भंडारी श्री शिव शंकर जी भगवान, उसके बारे में कुछ चर्चा करते हैं। लोग कहते हैं कि पूर्ण रूप से उनको जानना असंभव है। जी हाँ, बिल्कुल सही है, लेकिन हम कुछ रूप से तो उनको जान सके और अपने बच्चों तक ये बात हम पहुंचा सके। जैसे हमारे छोटे बच्चे वहाँ हमसे पूछते हैं, आज भी पूछा कि ये ये क्या है, ये जो मूर्ति है भगवान शिव का है और उनके हाथ में त्रिशूल ये है, क्यों है डमरू क्यों है, तो ये सब सवाल वो पूछते हैं। तो हमारा कर्तव्य बनता है कि इन सब चीज़ों के बारे में हम जानें अपने घर में पूजन पाठ इत्यादि करें। और जैसे मैंने अपलोड किया था हंड्रेड एट एक सौ आठ नाम, चालीसा आरती, शिव तांडव स्तोत्र, ये सब हम बजाएं और अपने बच्चों को खास करके इनको सुनाए, समझाए, सिखाएं और ख़ुद भी सीखे, अपना रिसर्च हम जारी रखें, क्योंकि ये जो कोरोना वायरस का महामारी अभी चल रहा है, बढ़ता है, मेरे हिसाब से केवल बढ़ेगा ही बढ़ेगा। और ऐसे में बाहर समाज में जाना बहुत कठिन है, जैसे हम पहले जाते थे बहुत कठिन है। तो अपने बच्चों के लिए, अपने परिवार के, अपने अपने लिए भी आप अपना सनातन जितना आप अपने घर में करेंगे वो बहुत बहुत महत्वपूर्ण है, खासतर ऐसे समय में। तो हम चले अपने शिव भगवान को थोड़ा उनके बारे में जानते हैं। तो ये कौन है? ये सनातन है, मतलब ये सदा से थे, है और रहेंगे। ये हमारी जो जगत जननी माँ जगदम्बा है, उन्होंने उनके समय से है। और जब माँ हमारी जगत जननी जगदम्बा, उन्होंने ये तय किया कि हमको भी एक रूप में आना है, तो श्री शिव शंकर जी भगवान उनके ही अर्धनारीश्वर उन्होंने रूप लिया था। और आधे आप देख सकते हैं अर्धनारीश्वर जो रूप है, आधा पुरुष आधा स्त्री, तो स्त्री का रूप जो है वो माँ जगत जननी भवानी माँ ने लिया था उस समय। और हमारे शिव शंकर जी भगवान, आप जानते हैं कई कथाओं में दिखाया गया है कि वो त्रिमूर्ति का हिस्सा, मतलब ब्रह्मा विष्णु महेश, ये तीन हैं। तो वो सदा से थे, है और रहेंगे सनातन आदि पुरुष आदि गुरु। और वही भोले भंडारी, वही भोले भंडारी हमारे श्री राम को देखने के लिए एक मदारी का रूप धर कर आए थे, हनुमान जी को साथ में लाए थे। और वही भोले भंडारी वो हमारे श्री कृष्ण जी भगवान, उनको देखने एक बाला जोगी का रूप बनाकर आए थे। और वही भोले भंडारी श्री कृष्ण जी के जो रास लीला है उसमें भाग लेने के लिए वो आए थे। आपकी अर्धनारीश्वर नहीं, पूर्ण नारीश्वर, पूरा एक गोपी गोपेश्वर रूप बनाकर वो आए थे। और प्रलय के समय वो सृष्टि के संहारकर्ता भी है, उसके साथ साथ पापी का, पापियों का भी वो संहार करता है। वो खुद काल है, खुद समय है, और खुद जो कला है, जो आर्ट्स है हमारा, जैसे तांडव जो नृत्य वो करते हैं प्रलय के समय, उसी से सब नृत्य कला जो है हमारे भारत से शुरू हुआ। और जो डमरू की ताल है उसी के ताल से ही जितना तबला, ढोलक, जितने भी वाद्य यंत्र हैं वहीं से शुरू हुआ, जो हमारे भारत के। और विश्व के जो बहुत बड़े तबला वादक है जाकिर हुसैन जी, वो तो खुले आम सभी जगह कहते हैं कि श्री शिव शंकर जी के डमरू से ताल शुरू हुआ। तो बहुत बहुत बड़ी बात है। और जितने हम कलाकार लोग हैं उनके लिए भी शिव शंकर जी भगवान बहुत बहुत महत्व रखते हैं। उनका जो कुछ नाम है वो शंकर है, भोलेनाथ है, महेश है, महादेव, रुद्र, सदाशिव, ऐसे कई नाम है। और 108 नाम जैसे कि मैंने रखा था, उनमें तो पूरा 108 नाम है, तो बहुत बहुत विशाल ये है। उनका घर कैलाश में है और कैलाश स्वर्ग का मार्ग है मार्ग है। महाभारत में हमने देखा है कि युधिष्ठिर जब स्वर्ग की ओर जाता है तो कैलाश की ओर से ही जाता है। और कैलाश चढ़ाई वर्जित, कैलाश चढ़ाई वर्जित अर्थात कि इस कलयुग में जो कैलाश पर्वत है हिमालय में, आज के युग में कोई उस पर चढ़ाई कर नहीं सका है, किसी की हिम्मत नहीं हुई है। और जो भी कोई जाता है तो वहाँ पर कथाएं सुनता है कि ये शिव जी का पहाड़ है, इस पर आप नहीं चढ़ सकते, तो कोई किसी ने उस पर चढ़ाई किया भी नहीं। और हमारे शिव शंकर जी भगवान शमशानपति हैं। यहाँ की शमशानों में आपने देखा होगा कि वहाँ पर भी शिवलिंग रखा हुआ। फिजी के भी शमशान भूमि में आपने देखा होगा कि शुरू में शिवलिंग रखा हुआ है, तो वहाँ पर भी उनका वास है। जैसे कि मैंने कहा, वो सभी का ख्याल रखते हैं। अपने साथ में त्रिशूल, परशु, पिनाक, धनुष रखते हैं। राक्षस जो भी सामने आए उसको संहार वो कर देते हैं। चंद्रमा अपने सिर पर डाले हुए हैं। चंद्रमा अर्थात सोम, इसलिए सोमवार जो है उनके पूजन के लिए श्रेष्ठ बताया गया है। और उस रोज खास हर सोमवार को उनका पूजन, खास करके रुद्र अभिषेक, शिवलिंग पर जल दूध चढ़ाना, ये बहुत मन को शांति देता है। और जैसे मैंने कहा कि मंत्र का पूरा काम जो है मन, मंत्र मंत्र अर्थात मन को बचाने वाला वही मंत्र है। वासुकी नाग लपटाए रहते हैं और अपने साथ नंदी बैल उनकी सवारी है, और इसीलिए वो पशुपति भी है। जी हाँ, शमशानपति, पशुपति सबको साथ लेकर चलते हैं। उनकी पत्नी शुरू में तो माँ जगतजननी सती थी और फिर दक्ष यज्ञ कन्या सती उसमें जलकर भस्म हुई। उसके बाद वो योगी बने, फिर पार्वती से विवाह। इसके बारे में एक चर्चा हम थोड़ी देर बाद करेंगे, लेकिन अभी मैं सिर्फ संक्षेप में बता दूं उनके बारे में कुछ। उनके बच्चे कार्तिकेय स्वामी, इनके बारे में भी बहुत हम नहीं कहेंगे। नवरात्रि के समय खास करके जब माँ स्कंद माता की कथा होती है तो उस समय मैंने आपको बताया था और भी आगे बताते रहेंगे। और श्री गणेश जी उनके पुत्र है, उनके बारे में हमने गणेश चतुर्थी में कथा कहा था। और गणेश जयंती भी अभी फरवरी के शुरू में था। और पार्वती मैल प्रगट अर्थात गणेश जी का जो उत्पत्ति हुआ है, अब कथा आप सब जानते हैं कि पार्वती माँ ने अपने मैल से उनको प्रकट किया था। और एक कथा जो मुझको नहीं पता था कि उनकी एक पुत्री भी थी, जी हाँ, अशोक सुंदरी। अशोक सुंदरी उनकी एक पुत्री भी थी, पार्वती कल्प वृक्ष मांग, अर्थात कि पार्वती माँ ने कल्प वृक्ष से ये मांग किया था कि मुझे एक पुत्री चाहिए। और ऐसे अनन्य कथा है, अनन्य कथा, कथा का कोई पार नहीं है श्रोताओं, बहुत बहुत विशाल इनकी कथा है। और खास करके अब महाशिवरात्रि पर हम चर्चा करते हैं तो महाशिवरात्रि इस पर क्या करे या क्या किया जाता है, तो खास करके इसमें जागरण का महत्व है। इसे मैंने कहा चार प्रहर, मतलब पूरी रात जागरण करना। वैसे जैसे मैंने कहा कि हम लोगों को कठिन लगता है, लेकिन एक दो प्रहर का लोग कर सकते हैं। वैसे तो मंदिरों में पूरा चार प्रहर का जो जागरण है वह होता है। व्रत होता है, कई लोग पूरा दिन व्रत रखते हैं, कई लोग निर्जल व्रत रखते हैं। और इसमें मंत्र होता है, शिव तांडव स्तोत्र होता है, शिव चालीसा होता है, शिव आरती होता है, 108 नाम होता है, रुद्र अभिषेक, शिवलिंग अभिषेक होता है, अनगिनत दूध अर्पण, मन शांति प्राप्ति। मैंने आपसे कहा कि जितना चाहे आप दूध आपके मन में हो, आपके मन की शांति के लिए हम ये सब करते हैं। किसी का बात नहीं सुने, कुछ भी नहीं सुने, जितना आपके मन में आए उतना दूध, जल, जो कुछ आपसे हो सके वह आप अर्पण करो, क्योंकि मन का अर्थात मन की शांति, पूजा पाठ हम करते हैं हमारे मन की शांति के लिए ये है। बेलपत्ती, आम, गन्ना, विभूति, ये सब चीज़, ये सब वस्तु हमारे शिव शंकर जी भगवान को अति प्यारी है और ये सब लोग चढ़ाते हैं। बेलपत्र जो है यहाँ पर मिलना बहुत मुश्किल पड़ता है, लेकिन कुछ कुछ भी मिल जाए तो हम उससे काम चला सकते हैं। वैसे तो फिजी में और भारत में तो मिलता है बहुत सारा, फिजी में तो हमारे घर के बगल में इतना बड़ा पेड़ था, हम क्या करें, अब हम <laughs> सोच के तरसते हैं। बेलपत्ती का कोई भी शॉर्टेज नहीं था, कम नहीं पड़ता था। क्या करें, उसका <laughs> अलग अलग कहानी हम गिरमिट के समय उस समय चर्चा करेंगे कि हमारे लोगों का क्या क्या कहानी है, कि क्यों हमको देश छोड़ना पड़ा, ऐसे ऐसे वो सब हम बाद में चर्चा करेंगे, आप जानते हैं। महाशिवरात्रि क्यों, तो शेष कथा पर आते हैं। क्यों तो स्कंद पुराण, लिंग पुराण, पद्म पुराण, शिव पुराण, ये सब पुरानी कथाएं हैं। और हमारे रामायण शिव पार्वती उच्चारण, रामायण में भी शिव पार्वती का कथा है। तो कई कई कथा है, जैसे मैंने कहा और एक जो बात मैं हमेशा कहता रहता हूँ कि अभी जो भारतवर्ष में कुछ साल पहले जो डिस्कवरीज हुए हैं, जो गुफा भीमबेटका गुफा मिला है, उसमें मिला है कि शिव शंकर जी का चित्र हजारों साल पहले लोगों ने बनाया था गुफा में, और उसके साथ साथ गणेश जी का भी चित्र बनाया था। तो वैसे तो नहीं बना था, जैसे कि ऑस्ट्रेलिया में जब मिला गुफा तो वहाँ के लोगों ने गुफा में क्या उन्होंने बनाया, जो देखा वो बनाया, क्रोकोडाइल बनाया, केंगरू बनाया, वो देखा, जो देखा वो बनाया। भारतवर्ष में गणेश जी के चित्र बनाए लोग हजार साल पहले, और शिव शंकर जी भगवान की चित्र बनाए उन्होंने हजारों साल पहले। तो ये सब क्यों किया? देखा होगा तभी तो क्या, मनगढ़ंत कोई क्यों करेगा। तो आदि गुरु, परम पहले गुरु हमारे शिव शंकर जी भोलेनाथ। तांडव जो होता है, जो करते हैं भगवान जी, वो प्रलय के रोज, ये महाशिवरात्रि के रोज ये होता है, वो क्रोधित में रूप में होकर करते हैं। और एक और कथा मिलता है कि समुद्र मथन विष हलाहल नील कंठधारी त्रिपुरारी। और ये भी कथा है कि जब उन्होंने समुद्र मथन के समय जब निकला था विष जहर हलाहल, तो शिव शंकर जी भगवान ने अपने गले में धारण किया था और उसी वक्त से वह नीलकंठ कहलाते हैं। भागीरथी गंगा शिव जटा प्रवेश भी महाशिवरात्रि के रोज हुआ, उसके बारे में हम ज़्यादा नहीं बोलेंगे, आप जानते हैं कथा कि किस तरह गंगा माँ जो है वो भागीरथी लाना चाहते थे स्वर्ग से धरती पर, लेकिन धरती उनका बोझ नहीं सहन कर पाता। अगर वैसे ही डायरेक्टली अगर माँ गंगा आती तो इस इसलिए श्री शिव शंकर जी भगवान ने उन्होंने अपने जटा में जटाधारी गंगाधारी इसीलिए किया था। और जो सबसे मुख्य कारण कि संहार करता शिव जगत जननी शक्ति पार्वती विवाह। जी हाँ, हमारे जो संहार करता है शिव शंकर जी और जगत जननी माँ जिससे सब कुछ है पार्वती माँ, उनका जो मिलाप है, उनका विवाह महाशिवरात्रि के रोज होता है। तो ऐसे ऐसे कथा था। अब हम बढ़ते हैं कि जो व्रत कथा, जी हाँ, जो व्रत होता है, खास करके जो चार प्रकार का व्रत, उस पर हम अब जानकारी ले लें कि एक राजा सुन, सुंदरसेन, राजा सुंदरसेन शिकार असफल। तो एक राजा था सुंदरसेन, उनका वो शिकार करता जंगल में घूमता, लेकिन उसका शिकार जो है असफल है, कुछ मिला नहीं हुआ, भूखा व्रत अनजाना। तो अनजाने में ही उसने व्रत कर लिया, क्योंकि दिन भर घूमा, शिकार किया, उसको कुछ मिला नहीं। बेल वृक्ष चढ़ नीचे शिवलिंग, तब जंगल में जा रहा है अब रात्रि होने वाली है और जानते हैं आपकी भारतवर्ष में जंगल में रात के समय कई जो जंगली जानवर है वो आ जाएंगे। तो ये पेड़ पर चढ़ा अपनी सुरक्षा के लिए, उसने पेड़ पर चढ़ा और ये बेल बेल का पेड़ था और उसके नीचे एक शिवलिंग रखा हुआ था। जहाँ वेल बेलपत्र अर्पण अनजाना, तो अनजाने में इससे बेलपत्र ये तोड़कर वैसे ही गिराने लगा या हाथ से गिर गया। तो अनजाने में अब ये व्रत भी कर लिया है, अनजाने में अब ये बेलपत्र भी कर रहा है। और चार प्रहर शिकार प्रयासा, अर्थात कि अब पूरा रात जो है वो पेड़ पे बैठा है, बेलपत्र गिरा रहा है, वैसे ही खेल में वैसे ही गिरा रहा है, अनजाने में गिरा रहा है और शिकार आसपास आ रहे हैं, शिकार के जानवर, और ये कोशिश करता है कि उनको पकड़े। उस उस वैसे करते हुए भी उनसे बेलपत्र गिर जाता है, लेकिन उसको शिकार नहीं मिलता, असफल वो रहता है। चार प्रहर बेलपत्र अर्पण अनजाना, तो इसी प्रकार से चारों प्रहर उन्होंने अनजाने में ही अपना जो बेलपत्र है उसको अर्पण कर दिया शिवलिंग के ऊपर। राजा सुंदरसेन शिकार असफल, शिकार भी नहीं मिला और इसका जो व्रत है और जो अर्पण कर रहा है वो सब जारी है। राजा सुंदरसेन यमराज यमलोक शिवगण चुराए पुण्य अनजाना, अर्थात कि जब उनका मृत्यु होता है तब यमलोक, यमदूत उनको यमलोक ले जाना चाहते हैं, लेकिन शिवगण उनको वहां से लेकर आते हैं, कहते हैं कि नहीं, ये हमारे साथ शिवलोक जाएगा। तब जब जो यमराज है और यमदूत उनसे पूछते हैं कि क्या किया इसने, ऐसा कौन सा पुण्य किया कि इनको शिवलोक आप ले जा रहे हो। तो कथा उन्होंने बताई कि अनजाने में इसने महाशिवरात्रि के दिन ये बेल पत्र जो है वो हमारे शिवलिंग पर उन्होंने चढ़ाया था। तब भाई ऐसा बहुत बहुत महत्वपूर्ण ये कथा है। और मेरे मेरे अनुभव में, मेरे एक्सपीरियंस में मैंने एक दो जगह देखा है कि शिवलिंग लोग अपमान तो उनका विनाश हुआ है। तो अगर आप शिवलिंग का अपमान करते हैं किसी भी रूप में, जाने या अनजाने में, तो विनाश होगा। और अगर आप जाने या अनजाने में उनका उन, उसका पूजन करते हैं तो भगवान शिव शंकर जी आपका अवश्य कल्याण करेंगे। और महाशिवरात्रि क्यों, एक और कथा मिलता है, शिवलिंग ज्योतिर्लिंग धरती प्रगट। ये शिव पुराण वाच है, शिव पुराण वचन इसमें है कि ब्रह्मा विष्णु श्रेष्ठ विवाद की एक दफा एक बार ब्रह्मा और विष्णु में विवाद विवाद छिड़ जाए छिड़ गया कि श्रेष्ठ कौन। देवगण शिव हस्तक्षेप विनती। तो इनके विवाद में देवताओं ने कहा कि हे प्रभु हमारे शिव शंकर जी भगवान, आप कुछ सहायता करो। तब शिव अग्नि ब्रह्मांड प्रज्वलित, अर्थात कि शिव शंकर जी भगवान ने इतना बड़ा ज्योति, इतना बड़ा अग्नि कर दिया कि पूरा जो ब्रह्मांड उसमें इतना बड़ा अग्नि फैल गया। ब्रह्मा विष्णु अंत खोज प्रयास, अर्थात कि ब्रह्मा विष्णु जो है अब ये पता लगना चाह रहे हैं कि ये अग्नि कहाँ से शुरू हुआ, अब इसको हम कैसे इसको काबू में करें। ब्रह्मा विष्णु अंत खोज असंभव, ब्रह्मा केतकी फूल झूठ सहारा। तब इनको अब अंत मिल नहीं रहा है, लेकिन ब्रह्मा क्या कर रहे हैं, उसने उसको एक जगह पर केतकी जो फूल है वहाँ मिला और उसने झूठ के उसका झूठ का सहारा लिया और बताया शिव भगवान को कि या देखो हमको केतकी फूल मिला, हमने पता लगा लिया कि ये जो अग्नि है वो कहाँ से है और इसके बिल्कुल ऊपर हम पहुंच गए। ब्रह्मा केतकी फूल झूठ सहारा, ब्रह्मा शिव श्राप पूजन वर्जित। तो ऐसे सुना जब शिव शंकर जी भगवान, तो उसने श्राप दिया कि तुम्हारा पूजन कोई नहीं करेगा। केतकी फूल शिव श्राप उपयोग वर्जित। केतकी को भी ये श्राप दिया कि आपका उपयोग पूजन में, खास करके हमारे पूजन में तो होगा ही नहीं। और इसके बारे में मैंने कुछ रिसर्च किया तो पता लगा कि जो स्क्रू पाइन है या पंडानस, जी हाँ स्क्रू पाइन या पंडानस आप इंटरनेट पर देख सकते हैं, उसको केतकी का जो पेड़ है और जो फूल उसमें निकल लगता है उसको कहते हैं। और इसके साथ साथ ये भी किसी ने मुझसे कहा था कि तुलसी के बारे में आप कुछ चर्चा कर दो, तो तुलसी शिव श्राप अर्पण वर्जित। तो तुलसी का तुलसी शिव, क्षमा कीजिएगा, तुलसी शिव अर्पण वर्जित। तो इसका क्या है, कथा मिलता है तुलसी विवाह के समय, मैं शायद इस पर और विवरण में बताऊं तो शिव वृंदा या तुलसी पति मृत्यु, तो जो वृंदा है उनके पति जलंधर, उनकी मृत्यु शिव शंकर जी भगवान ने किया था। तो इस, इसी, इसी आ, कारण तुलसी जो है वो शिव भगवान की आ, उसके उसके निकट नहीं जाना जाती। वही बेसिक एक्सप्लेनेशन वही है। लेकिन जब तुलसी विवाह होगा उस समय हम इस कथा को अवश्य रखेंगे। तो विवरण तुलसी विवाह में हम करेंगे। तब शिव अग्नि ब्रह्मांड प्रज्वलित शिवलिंग धरती प्रगट ज्योतिर्लिंग प्रगट। तो उसी समय जो महाअग्नि था उसमें शिवलिंग जो है वह मिला। और इसीलिए जो है भारतवर्ष में खास करके जितना भी जितना मेरा अनुभव है, जितना मैंने पढ़ा है और लोगों से मैंने देखा है कि जो कई शिवलिंग हैं कई जगह पर हैं कि उनका वो कहाँ से आया, उनका अंत जो है वो जो वहाँ के मंदिर के लोग हैं उनको नहीं पता है। और इसलिए इसलिए मुझे शिवलिंग पूजा के समय भी यहाँ से वहाँ घसकाना वो भी मुझे कुछ अच्छा नहीं लगता। जहाँ पर आप रखते हो अपने थान पे या पूजा की जगह वहीं पर है तो मुझे ज़्यादा अच्छा लगता है। और ऐसा एक कथा है। तो उससे मिलता जुलता एक और कथा है कि मुझे मिला कि वटुक भैरव और भैरव आश्चर्य कि उन्होंने भी ये ये दृश्य देखा था जो ज्योतिर्लिंग का प्रकट है। और महादेवी मानसिक पुत्र जो वटुक भैरव है और भैरव महादेवी के मानसिक पुत्र है और आरंभ अंत इनको भी नहीं मिलता और महादेवी को बताया तो महादेवी भी खुद लिंग में समा गई, मतलब शिव और शक्ति उसमें शिवलिंग जो है उसमें दोनों का वास रहता है। वटुक भैरव और भैरव आशीर्वाद शिवलिंग महत्व महान। तो शिवलिंग का महा महत्व बहुत महान है श्रोता, जैसे मैंने कहा शिवलिंग रुद्र अभिषेक, खास करके जब आप दूध चढ़ाओ शिवलिंग पर तो जिस तरह से वो दूध आप देखते हैं, मैंने रखा भी है फोटोज वीडियोस कि जिस, और आप खुद एक्सपीरियंस करना, खास करके जो आप यहाँ के मंदिरों में आप जाकर बड़े बड़े शिवलिंग पर आप दूध चढ़ाओगे तो जिस तरह से वो दूध गिरता है वो अति अति शांति प्रदायक है आपके मन के लिए। आप खुद खुद ये अनुभव करना, खुद एक्सपीरियंस करना। और हम चले कुछ महामृत्युंजय के आ, मंत्र के बारे में भी हम कुछ कथा श्रवण कर लें। आ, कुछ मंत्र जो है बहुत आवश्यक है, इसको सीखना चाहिए। मंत्र के बारे में खास हमने नहीं अभी रखा है, धीरे धीरे रखेंगे, क्योंकि मेरा जो मुख्य जो एम था वो था कि हम ऐसा रेडियो स्टेशन एस्टेब्लिश करें, शुरू करें जहाँ पर कीर्तन भजन ये हो और आप सपोर्ट कर रहे हैं बहुत अच्छी तरह से। एक बात कहना मैं भूल गया कि हमको सब डोनेशंस और स्पॉन्सर्स की ज़रूरत है, तो अगर आप प्राइवेटली हमको डोनेशंस देना चाहते हैं तो आप आप कर सकते हैं, हमको बताइएगा। और अगर आपके पास कुछ बिजनेस इत्यादि है तो आप हमको अवश्य स्पॉन्सर कीजिए, आप हमारे साथ एडवर्टाइज आप कर सकते हैं। तो कुछ मंत्र जो है बहुत आवश्यक है, जैसे यह जो मंत्र है महामृत्युंजय मंत्र, ऐसा है कि ओम त्र्यंबकम यजामहे सुगंधिम पुष्टिवर्धनम उर्वारुकमिव बंधना मृत्योर्मोक्षे मामृतात्। शिव जी का बहुत अत्यंत महत्वपूर्ण मंत्र है। और इसका एक अर्थ यह मिलता है कि तीन नेत्र वाले रुद्र या शिव का स्मरण हम करते हैं, सुगंधित जो है, जो हमको पुष्टि यानी कि हष्ट पुष्ट पुष्टि देने वाला है। और जैसे एक खीरा अपने जो पेड़ का बंधन वह छोड़ता है, वैसे हम मृत्यु के बाद मोक्ष की ओर जाएं तो सीधा जो जीवन का लक्ष्य होना चाहिए वो शिवशंकर जी भगवान इस मंत्र के द्वारा हमको बताते हैं कि हमको कहाँ पर जाना है, वहाँ का वो बताते हैं। और रुद्र त्र्यंबकम यह मंत्र है। ऋग्वेद, जिसे आप जानते हैं दुनिया का पहला एक बुक, जो हमारा बुक है, ग्रंथ है, वह है दुनिया का पहला बुक है या जो लिखा गया वो भारतवर्ष का ऋग्वेद, उसमें यह यजुर्वेद में यह है। और त्र्यंबकम मतलब तीन नेत्र वाले हमारे रुद्र या शिव शंकर जी भगवान। और इससे मिलता जुलता जो शिव तांडव स्तोत्र, उसको भी हमने रखा था, कई लोगों ने सुना, उसकी प्रशंसा की। और ये बहुत बहुत कठिन है, बहुत कठिन है, संस्कृत में है। आप अगर आपने नहीं सुना तो हमारे फेसबुक पेज पर आप जाकर सुन सकते हैं। तो एक तो ये संस्कृत में है और दूसरा ये बहुत बड़ा बड़ा संस्कृत का संस्कृत का शब्द है और तीसरा इसको गाया जाता है, तब इसको संगीत में मिलाना बहुत बहुत मुश्किल है। अभी तक हम नहीं कर पाए हैं, हम प्रयास करेंगे, बहुत कठिन, बहुत मुश्किल है। तो इसका क्या कथा है कि उत्तरकांड रामायण वाच की दस सिर बीस बुझा रावण लूटा अकल कैलाश निकट। तो रावण जो है अकलपुरी को लूटता है जो कैलाश के पास में है। और सौतेला भाई धन संपत्ति कुबेर देव नगरी, और कुबेर देव का वो रंगनी वहां से लूट मचाकर वो आ रहा है। और पुष्पक विमान कुबेर से चुराया, वहां लूट मचाई भी, और वो सब जो लूट का माल है वो पुष्पक विमान में कुबेर का उसमें रखता है और उसी को लेकर उड़कर अब जा रहा लंका की ओर ये जा रहा है। तो पुष्पक विमान कैलाश ऊपर वर्जित, अर्थात तो पुष्पक विमान ये ले जा रहा है और कैलाश के पास आते ही विमान रुक जाता है, विमान आगे बढ़ नहीं पाता है। नंदी अपमान नंदी श्राप वानर रावण पराजित। तो नंदी उसको मिलता है, उसको अनाप शनाप बोलता है कि हम क्यों नहीं यहाँ से आगे जा सकते हैं। तो नंदी ने कहा भैया हमने आपका क्या बिगाड़ा है। उसको श्राप देता है कि तुम हमारा अनाप शनाप हमको बोल रहे हो, वानर तुम्हारा संहार, वानर तुमको सिखा देंगे, पाठ पढ़ा देंगे, आप <laughs> केवल इंतजार करना, प्रतीक्षा करना।
तब रावण बीस बुझा कैलाश उखाड़ प्रयास असफल क्रोधित। अब क्या हुआ कि नंदी से अनबन कर लिया, अब जो बीस बुझा है अपने बीस हाथ उसको लेकर अब कैलाश पर्वत को उठाने की कोशिश कर रहा है। वो कह रहा है कि अगर ये हमको जाने नहीं दे रहा तो हम इसको उखाड़ फेंकेंगे। तब शिव पांव दबाओ कैलाश रावण बंदी। तो शिव शंकर जी भगवान उस कैलाश पर थे, है, उनका वास है और वो देख रहे हैं कि रावण उखाड़ने की कोशिश कर रहा है। अब शिव शंकर जी तो उसमें बैठे, अपना पाँव जमा लिया ठीक से, अब रावण उसमें फंस पड़ा। रावण रोना आरंभ, अब ये रोने लगा। तो रावण का नाम ही ऐसे पड़ता है, ऐसे आप देखना, रावण रोना रोना रावणा रावण, <laughs> ऐसे ही उसका नाम पड़ा। और रावण शिव स्तोत्र गायन हजार सहस्त्र वर्ष, एक हजार वर्ष रावण जो है वो शिव स्तोत्र का अब पाठ करने लगा है, पाठ कर रहा है। मैंने कहा बहुत कठिन है संस्कृत, और ना कि केवल संस्कृत, संस्कृत के लंबे लंबे जो वाक्य है उसमें है। और तीसरा ये संगीतबद्ध है, और चौथा जो मैं भूल गया कि ये, ये तालबद्ध भी है। तो सुर ताल संगीत संस्कृत और संस्कृत के लंबे लंबे वाक्य बहुत कठिन, अति कठिन। तो ये अब गा रहा है हजार सहस्त्र वर्ष। शिव क्षमा रावण चंद्रहास तलवार प्रस्तुत, अर्थात शिव जी बहुत प्रसन्न हुए रावण से, उनको क्षमा किया, उनको चंद्रहास तलवार उनको भेंट किया। तो ऐसे उसका कथा है। तब हमारे पास समय अभी है, सिर्फ आधा घंटा हुआ है। मैं सोच रहा था कि कितना लंबा हो जाए, वैसे वीडियोस जो है कई लंबा हो जाता है, लेकिन क्या करे, कथा इतना विशाल है। और जैसे हम लेक्चर्स वगैरह में जाते हैं तो वहाँ पर एक दो घंटा लेक्चरर बोलता है और लोग सुनते हैं। तब कई लोग सुन रहे हैं, आप, आप सुनते रहिए साथ में। तब दो और कथा जो मैंने तैयार किया था, एक तो है कामदेव शिव कथा। तो रामायण महाभारत भगवत गीता हमको बतलाती है कि धर्म अर्थ काम मोक्ष, ये जो चार वस्तुएं, धर्म मतलब कि हमको क्या करना है, अर्थ धन संपत्ति उसका भी आवश्यकता है जीवन में, काम कामना इच्छा उसका भी आवश्यकता है, और मोक्ष जो है वह तो हमारा एंड गोल है, मतलब हमारा लक्ष्य है। तो ऐसे चार वस्तु जो है जीवन के बहुत बहुत महत्वपूर्ण बताया गया है। तो एक जो है काम इच्छा उसको हम ले लें तो उसी का देवता जो है कामदेव है उनका, और उसका जो पत्नी है वरती। ऐसा आपने देखा होगा कि उनके पास जो है गन्ना का धनुष है और फूल का बाण है। जी हाँ, गन्ना का धनुष, फूल का बाण वो लिए रहते हैं। और मत्स्य पुराण शिव पुराणवाच तारकासुर आक्रमण इंद्र। तो ये कथा अब है कि जब सती विध्वंस, सती बेचारी जल गई और उसके बाद शिव जी जो है वो पूरी तरह से योगी बन जाते हैं, तब तारकासुर जो है वो उत्पात मचाता है। और कथाएं मिलता है कि ये केवल शिव का जो पुत्र है उससे मरेगा। और ब्रह्मा बतलाते हैं पार्वती को कि आप जाओ, शिव जी का पूजन करो, उसको उनको प्राप्त करो ताकि ये सब कार्य हो सके। और इंद्र बोले कामदेव शिव तप भंग। तो इंद्र ने कहा कि कामदेव आप जाओ, शिव जो है वो अपने योग में मग्न है, उनको आप जगाओ। तो कामदेव मदन आकाल वसंत, मतलब इसी समय, इसी समय के दौरान वसंत से आप जानते हैं अब जो हमारा सीजन से वह भी बदल रहा है, तो इसी समय के दौरान कामदेव जो जाते हैं और झोंका बन के जाते हैं नंदी को, वो नंदी नंदी के पास से वो चल जाते हैं एक, एक, एक हवा के झोंका बन के। और शिव ध्यान स्थिति मृत्यु, ऐसे मैंने कहा वो अब तो ध्यान में है। और इसकी हम खास कथा अभी नहीं बताएंगे, नवरात्रि के समय माता कथा के समय उस, उस समय हमने चर्चा किया था और चर्चा करते रहेंगे। और कामदेव जाता है नंदी के पास से जाता है और अपना धनुष बाण मारता है, शिव भगवान को लगता है। और शिव जब अपने तीसरी नेत्र को खोलते हैं और कामदेव को पूरी तरह से भस्म कर देते हैं और पार्वती को भी उस समय वह देखते हैं और उनसे पूछते हैं कि आप यहाँ पर क्यों हो, किस लिए हो। और मदन जो है कामदेव उसको वो जीवित करने की कोशिश करते हैं। और भगवान शिव जो है वो क्या करते हैं कि जो कामदेव है वो पूरे अब विश्व में फैल जाता है इस समय। और इसी कारण जो है हम देखते हैं कि पूरे पूरे दुनिया भर और पूरे ब्रह्मांड, पूरे विश्व में जो कामना है वो कामदेव के द्वारा उसी समय से ये पूरे विश्व भर में है। और शिव पार्वती पूजन और उनका समागम के बाद आप जानते हैं कि कार्तिकेय स्वामी का जन्म होता है और कार्तिकेय फिर तारकासुर को वो पछाड़ देते हैं, उनका विध्वंस कर देते हैं। तो ये भी कथा हमने तैयार किया था। और एक और आखिरी कथा जो हमने तैयार किया था वो यह है कि जब शिव पार्वती का जो विवाह है ये इसी प्र, इसी समय को होता है। आप जानते हैं जो महाशिवरात्रि का जो रात्रि है उसी समय पर होता है। और यह जो कथा है तो कई लोग कई समय इनका इस जो कथा है उसका वर्णन करते हैं कि किस प्रकार शिव जी आते हैं, अपने भूत बैतालगण के साथ आते हैं और किस तरह से विवाह होता है। तो ये कथा काफ़ी प्रसिद्ध है, लेकिन एक जो कथा मुझे मिला वो, वो कई जगह नहीं मिला है, बहुत गिने चुने जगह ही मिला है। वैसे अगर आप कुछ कथा का रिसर्च करो तो कई उसका रेफरेंस मिलता है, लेकिन इस कथा का कम रेफरेंस मिला है, लेकिन मिला है। तो मैंने सोचा कि आपके साथ हम बांट लें। और ये कथा है शिव पार्वती विवाह के समय, उसी समय यह कथा है। तो क्या होता है शिव पार्वती विवाह के समय राजा जो हिमावत है वो थोड़ा थोड़ा उसके मन में अहंकार आ जाता है। तब भगवान शिव क्या करते हैं कि अपने जांगों से वो दो बच्चे अपने दो गण प्रकट करते हैं और ये उनका नाम है शुक्र और शनिचर। जी हाँ, शुक्र और शनिचर। तब ये देते हैं हिमावत के, कहते हैं कि हमारे बच्चे हैं, आप इनका ख्याल करो। और हिमावत जो है और उसका जो हजामत करने वाला, मतलब जो बाल काटने वाला, वो, वो दो साथ में खड़े हैं और ये दो बच्चों को दे दिया। तो जो उस हजामत करने वाले के पास जो गया, जो बच्चा गया, वो अपना क्या करता, वो अपना वज़न जो है वेट उसको बढ़ाया था और फिर वो हजामत करने वाला राजा को देता और ऐसा इनका आपसी खेल चलता गया। और ये बच्चे क्या करें, अब उनको तंग करें। जब राजा के पास होते तो अपना वज़न कम कर लेते तब, और जब उसकी हजामत वाले के साथ होते तो अपना वज़न जो है बढ़ा लेते। तो ऐसा खेल वो रचा रहे थे। और जब मैना रानी ने देखा और जब उनके पास से गए तो बहुत ही खुशी हुई, क्योंकि उनके पास कोई पुत्र नहीं था। और मैना रानी के साथ भी अपने ये इन्होंने क्या किया, अपना जो गोड़ है, अपना पैर है, उसको बढ़ा लेते हैं। और मैना रानी भी इसको देखकर भयभीत हो जाती। लेकिन क्या हुआ, माँ पार्वती समझाती है कि आप इनको कुछ खिलाओ, जी हाँ, इनको कुछ खिलाओ। और ये बताते हैं कि हमको ज़मीन पर ही दो, प्लेट वगैरह कुछ बर्तन इनको नहीं चाहिए। अब सारा खाना जो है वो खा जाते हैं जो उनको दिया गया। और इनके पास, राजा हिमावत के पास सात सौ, जी हाँ सेवन हंड्रेड रूम्स का सिर्फ मिठाई था, वो पूरा खा जाते हैं। और यहाँ नहीं, जो फ्लोआ है, दीवार है, खिड़की पल्ला, दरवाज़ा, उसको भी खा जाते हैं। और जो पानी है गंगा का वह भी पी जाते हैं। और सात सौ गोडाउन भी है इनके पास, राजा के पास, हिमावत के पास, वहाँ का गेहूं, अनाज, अब ये सब खा जाते हैं। अब नगर में प्रवेश करते हैं, अभी भी हंगरी है, भूखा है, सब नगर का खाना वो खा जाते हैं, गंगा जमुना का जो पानी वह पी जाते हैं। और बहुत उत्पात अब ये मचा रहे हैं। तब ये जो राजा हिमा हिमावत का जो इनका जो थोड़ा जो अहंकार हो गया था, तो वो सोचने लगा था कि कोई मेरे बराबर नहीं। और उस, उन, उनका जो जो राज्य था वो सूर्य उदय से लेके सूर्य अस्त तक, जी हाँ, जिस तरह से जो ब्रिटिश एम्पायर था ना, सूर्य उदय से सूर्य अस्त, उतना बड़ा इनका भी राज्य था। और इतना वो बोलते थे कि इंद्र, वरुण, कुबेर वो भी आकर हमसे मांगते हैं। तब इतने ये इस प्रकार का उसका घमंड था, अहंकार था। तब शुक्र शनिचर क्या करते हैं, जब सारा खा गया, खाना खा गए, गोदाम का सब खाना खा गए, अनाज खा गए, नगर निवासी का खाना खा गए, गंगा जमुना का पानी वह पी गए, तब दौड़ के आते हैं, दौड़ के आते हैं शिव जी भगवान के पास और रोने लगते हैं। तो शिव जी बोलते हैं, आप क्यों रो रहे हो? और शुक्र शनिचर बताते हैं कि जैसे आपकी, आप अपने पास कुछ नहीं रखते वस्तु, उसी प्रकार ये राजा है, इसके पास भी कुछ वस्तु नहीं है, बस कुछ अनाज हमको दिया, थोड़ा खाना दिया, उसके बाद बंद कर दिया, थोड़ा देकर बंद कर दिया। अब राजा हिमावत जो है वो तो उसका तो बेइज्जती हो गया है ना, उसका नाम नीचे हो गया बीच सभा में। अब गया मैना रानी के पास कि मैना रानी, आज तो हम आपका अंत कर देंगे, आप ये आपने क्या किया, आपने हमारी बेइज्जती कैसे होने दी? और मैना रानी कहती है, मैंने कोई बेइज्जती नहीं की, आप देख लो, खुद जाकर देख लो, रसोई में देख लो, सभी जगह देख लो। तो हिमाचल राजा बोलते हैं, हाँ लाओ चाबी, लाओ चाबी लाओ। तब मैना रानी बोलती है, चाबी का क्या करोगे, चाबी का क्या करोगे, खिड़की पल्ला तो खा लिया इसने, तो चाबी का क्या करोगे? तब राजा हिमाचल जो है वो जाते हैं, देखते हैं किस प्रकार ये दोनों ने सारा कुछ खा गया और उसका भी जो हालत बहुत बुरा हुआ, वो भी बेहोशी में आ जाते हैं। दो घंटा बाद जागते हैं और उल्टा पार्वती के ऊपर ये गुस्सा करते हैं कि तुम्हारे कारण ऐसा जो हुआ है। लेकिन क्या होता है, वो फिर वो एहसास करता है अपना जो गलती है और शिव शंकर जी के शरण में जाता है और शिव शंकर जी भगवान वो पूरे जितना उसके खाना था, अनाज था, वह सब भरपूर कर देते हैं। और इतना ही नहीं, जो सोने की वर्षा, जी हाँ सोने की वर्षा होती है, वन इन अ कोटा प्रहर वो हुआ था और एक प्रहर तीन घंटे का होता है, तो लगभग तीन चार घंटा सिर्फ सोने की बारिश ये हुई थी। तो ये कथा भी मुझे मिला था, तो मैंने सोचा आपके साथ बांटता चलूँ। महाशिवरात्रि का ये रात है, अगर आप जागरण कर रहे हैं तो आशा है कि आपका जागरण पूजन सफल रहे और शिव शंकर जी भगवान आप पर कल्याण करें। जय भोलेनाथ।